तो इस वीडियो में बात करने वाले अपन इंडियन बाइक सिमिलेटर गेम की यह जो गेम है बहुत जल्दी पॉपुलर हो रहा है और बहुत सारे लोग इसको डाउनलोड किये है और गूगल पे गूगल प्ले स्टोर पर इसके पुरे 50 मिलियन प्लस डाउनलोड हो चुके तो यह गेम इतना पॉपुलर क्यू हो रहा है लोग इतना जादा क्यू खेल रहे है क्यू इतना क्रेजी है इस गेम के लिए तो यही बात डिसकस करेंगे अपन इस वाली वीडियो में सो चले स्टाट करते है जो इस गेम का जव अपन इंटर्फेस देखते है तो वो एक बिलकुल अपने को लेखल ... बिलकुल हमें ऐसा लगता है तो इस गेम का जो नॉर्मल इंटरफेस देखते हूं तो जब हमको लगता है कि ये बिल्कुल GTA V की कॉपी है तो हाँ इसके अंदर GTA V से कुछ inspiration लिया है और उसी को देखकर इसके अंदर गाडिया, map और कुछ आपको stunt और कुछ mechanics इसके अंदर देखने को मिलने वाले है तो ये जो गेम है लोगों को इसलिए अच्छा लग रहा है क्योंकि GTA V नहीं आ रहा है मोबाइल के लिए और बहुत सारे लोग खेलना चाहते है उसी ग्राफिक लेवल का और यही बात लोगों को अच्छी लगती है इसके अंदर के ये GTA V वाली feeling दे रहा है पूरी के पूरी तो नहीं लेकिन कुछ हद तक दे रहा है जब तक हम जब तक उन्हें टाइम पास करने के मिल जाता है जब तक की असली GTA V मोबाइल पर लॉंच नहीं होता तो इस गेम में अंदर बेसिकली होता यह कि आप मोबाइल फोन से कुछ कोड दालके और उससे आप गाडियों को बुला सकते हो गाडियों को स्पॉन कर सकते हो तो लेंब़गिनी इसके अंदर रिसेंटली एड हुई है और बहुत सारी अलग अलग का गाडिया इसके अंद आपको देखने को मिल जाता है इसके अंदर और जो प्लेन है वो भी आपको देखने को मिल जाता है इसके अंदर एक सीटी देखने को मिलती है जो की जीटे 5 से रिरेंबल से और इसकी ग्राफिक्स की बात की जाए तो यार यह यह उनिटी में बनाया हुआ गेम है और इसकी ग्राफिक्स और जो इसाब से गेम मुबाइल पर चलता है इससे मतलब और जादा एक्सपेक्टेशन्स तो नहीं रख सकते लेकिन बहुत जादा अच्छा है इसके अंदर आप इंडियान कार्स इंडियान बाइक्स को भी स्पॉन कर सकते हो और इसके चीट कोड मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँआ आप इसको डाउनलोड करकर देख सकते हो और खेल सकते इसको सो दोस्तो आज की वीडियो यही पर स्टॉप करते हैं मिलते आप से नेक्स्ट वीडियो में